स्वागत है आपका टुडे current affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। समुद्री अभ्यास अयुत्या भारत और किस देश की नौसेना के बीच आयोजित किया जाता है? A Thailand, B Vietnam, C France, D Japan. Answer A Thailand. Explanation. हाल ही में भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नेवी के बीच पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास अयुत्या का आयोजन किया गया। ये भारत और थाईलैंड के बीच एक द्विपक्षीय अभ्यास है। इस नौसेना एक्सरसाइज में स्वदेश निर्मित भारतीय नौसेना के जहाज कुलिश और I N L C U छप्पन ने भाग लिया। अगला प्रश्न, हाल ही में भारतीय नौसेना ने अपने किस जहाज को सेवामुक्त किया? A Khanderi, B Cheetah, C Vela, D Karanj. Answer B Cheetah. Explanation. हाल ही में भारतीय नौसेना के जहाज चीता, गुलदार और कुंभीर को चार दशकों की शानदार सेवा के बाद सेवामुक्त कर दिया गया है। डिकमीशनिंग कार्यक्रम पोर्ट ब्लेयर में आयोजित किया गया और तीन जहाज़ों के राष्ट्रीय ध्वज, नौसेना पताका और डिकमीशनिंग पेनेंस को आखिरी बार उतारा गया। चीता, गुलदार और कुंभीर को पोलैंड के डिनिया शिपयार्ड में तैयार किया गया था। इन जहाज़ों को क्रमशः उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पिचासी और उन्नीस सौ छियासी में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। अगला प्रश्न,
एन ए एम शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को युगांडा के कंपाला में शुरू हुआ? ए सत्रहवां, बी अठारहवां, सी उन्नीसवां, डी बीसवां। आंसर सी उन्नीसवां। एक्सप्लेनेशन। गुटनिरपेक्ष आंदोलन एन ए एम का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को युगांडा के कंपाला में शुरू हुआ। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। साझा वैश्विक समृद्धि के लिए सहयोग को गहरा करना विषय के तहत दो दिवसीय शिखर सम्मेलन एक सौ बीस से अधिक विकासशील देशों को एक साथ लाता है, जो इतिहास में एक महत्वपूर्ण क्षण का प्रतीक है। अगला प्रश्न, गुजरात में किस स्थान पर आठ सौ ईसा पूर्व की मानव बस्ती के अवशेष पाए गए हैं? A Porbandar, B Surat, C Rajkot, D Vadnagar. Answer D Vadnagar. Explanation. Gujarat के वडनगर में करीब दो हज़ार आठ सौ साल पुरानी मानव बस्ती के अवशेष मिले हैं। यह आई I T Kharagpur, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एस आई, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला जे एन यू और डेक्कन कॉलेज द्वारा आयोजित किया गया था। साक्ष्य से पता चलता है कि मानव बस्ती उत्तर वैदिक, पूर्व बौद्ध महाजनपदों या कुलीनतंत्र गणराज्यों के समकालीन थी। गंभीर जलवायु परिवर्तन जैसे सूखा विभिन्न राज्यों के उत्थान और पतन में एक प्रमुख कारक थे। मध्य एशिया से बार बार होने वाले आक्रमण भी विभिन्न साम्राज्य के पतन का एक कारण थे। अगला प्रश्न,
हाल ही में भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य कहाँ बनाया जाएगा? A Delhi, B Lucknow, C Muzaffarnagar, D Kolkata. Answer C Muzaffarnagar. Explanation. Bharat का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में जनवरी दो हज़ार चौबीस के अंत तक बन जाएगा। यह अभ्यारण्य मुजफ्फरनगर जिले के पुरकाजी ब्लॉक के अंतर्गत तुगलकपुर कम्हेरा गांव में स्थित है। अभ्यारण्य को राष्ट्रीय गोकुल मिशन आर जी एम से मिले चौंसठ करोड़ रुपए के वित्त पोषण के साथ बनाया गया है।